ब्रेक के बाद आपका स्वाकत हैं, हमें पर लोकसबग शित्र से 12 उमीदवार चुला मेदान में हैं, 22-29 अप्राल तक चली नामांकन पक्रिया में कुल 13 उमीदवारों ने नामांकन पत्र भरा था, जिसमें से स्वाबी मान पार्टी के उमीदवार राजिश कुमार का नामा नामांकन पत्र रद कर दिया गया है, जबकि 12 उमीदवार अभी भी चुनाब मेदान में हैं, हमें पर लोकसबग शित्र से 12 उमीदवार चुनाब मेदान में हैं, 22-29 अप्राल तक चली नामांकन पक्रिया में कुल 13 उमीदवारों नामांकन पत्र भरा था, जिसमें से स्व प्रक्रिय शन्दिपुर्ण डंग से संपन हुई और चुनाब नामांकन प्रक्रिया के दुरान सबी राजनीतिक देलों के साथ अन्य आजाद उमीदवारों ने भी नियमों के अनुसार नामांकन दर्ज करवाए है उन्होंने बताए कि आज 30 अपरेल को चंटनी के दुरान एक उमीदवार का नामांकन रद हुआ है हमीर्पुर कारिमन्य कोउन्सिटवेंसिन में नामांकन पक्रिया 22 अपरेल को भी शुरू हो गई थी और कल आणि 39 अपरेल को नामांकन भरने का आखर दिन था हमें 29 तारिक तक कुल 14 नामांकन पत्र प्राफ्ट होए थे आज उन नामांकन पत्रों की स्कूरूटिनी की गई जिसमें अब्जेक्शन्स भी लिए गए पर किसी ने कोई अब्जेक्शन नहीं दिया अंत में कुल 11 वैलिडली नॉमिनेटेड कैंडिट्स बने हैं एक कैंडिडेट का नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट किया गया है क्योंकि उन्होंने पूरे अपने एफिडेविट वगेरा नहीं दिया था और दो candidate इसमें covering candidate है main party के इस base पर reject हुए क्योंकि main candidate उनके